bihar की महागठबंधन वाली सरकार में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। आपसी तकरार से लेकर बागी हुए नेताओं की तस्वीरें जनता ने देखी, लेकिन इस बीच bihar में 23 और 24 फरवरी को महागठबंधन की रैली है और इस रैली में कांग्रेस को नहीं बुलाया गया है। इसे लेकर जाप प्रमुख pappu yadav ने RJD और JDU को नसीहत दे दी। दिल्ली से पटना पहुंचे pappu yadav ने कहा कि कांग्रेस के रिस्पेक्ट के बगैर देश में कोई गवर्नमेंट नहीं बनेगी, तो आपसे लाख गुना अच्छी bjp है जो छोटी पार्टियों का सम्मान करती है। तो वहीं pappu yadav के इस बयान के बाद राजनेता कांग्रेस पर सवाल उठाने लगे, जिसके बाद pappu yadav ने ट्वीट कर पीएम मोदी पर निशाना साधा और लिखा कि प्रधानमंत्री से डिसलॉयल होना गुनाह है, तो मैं पीएम के प्रति डिसलॉयल होने का ऐलान करता हूं। अडानी दास सरकार के खिलाफ हम सब बागी हैं। pappu yadav के हमले के बाद RJD JDU ने अपनी प्रतिक्रिया दी, तो वहीं bjp ने भी इस मामले पर अपनी राय रखी। बता दें कि महागठबंधन की रैली 25 फरवरी को पूर्णिया के रंगभूमि मैदान में होगी। रैली में खुद cm nitish kumar, deputy CM tejashwi yadav मोर्चा संभाले दिखाई देंगे। इस दौरान न सिर्फ सीमांचल कोसी के नेता बल्कि महागठबंधन के सभी शीर्ष नेता एक दूसरे के साथ मंच साझा करेंगे।